दोस्तों गुड इवनिंग, स्वागत करते हैं आप सभी का। दोस्तों crypto मार्केट की कुछ बड़ी अपडेट के बारे में बात करने जा रहे हैं, जहां पर कि अगर मैं बात करूं 143, 140 एक्सचेंजेस बंद हो सकते हैं। इसी के साथ बात करेंगे दोस्तों shiba inu BONE को लेके क्या कुछ चल रहा है, क्या माहौल बन रहा है। इसी के साथ बात करेंगे Bitgert प्राइस की, VRA सिटी की एंड आ, पूरी crypto इंडस्ट्री में करंट टाइम में क्या चल रहा है। तो भाई सबसे पहले पूरी crypto इंडस्ट्री में क्या चल रहा है उसी के बारे में बात कर लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो बीटीसी आज 1.37% से डाउन है। इथेरियम देख सकते हो, इथेरियम भी अच्छी खासी आ गई है 2% के आसपास। बीएनबी 1.75%, xrp 4% ड्रॉप होके बैठा है आज। सोल की बात करूंगा लगभग 5% ड्रॉप हुआ है। एडीए देख सकते हो 2%, डॉज कॉइन में आप देख सकते हो लगभग 3.5 से 4%, trx लगभग 1%। अगर मैं बात करूं इसी तरीके से तो मोस्ट ऑफ the बड़े crypto करेंसीज जो है वो सबके सब आज पिटे हैं। बिटकॉइन में थोड़ी सी हलचल आई, बिटकॉइन आया है 27,900 से लगभग 27,400-500 के आसपास बिटकॉइन ट्रेड कर रहा है। बट ऑल्ट कॉइन में जबरदस्त डर, shiba inu में 5% की गिरावट देखने मिली। तो ऑल्ट कॉइन मतलब अच्छी खासी हाइप पकड़ लेते हैं। जैसे ही बिटकॉइन थोड़ा गिर जाता है तो लास्ट टाइम से फिर और नीचे आ जाता है ऑल्ट कॉइन, फिर लास्ट टाइम से और नीचे आ जाता है ऑल्ट कॉइन। तो भाई जो लोग आपको खाली एसआईपी करवा रहे हैं, जो लोग आपको खाली बाय करवा रहे हैं, तो भाई मैं तो कहता हूं कि बाइंग पे थोड़ा होल्ड रखो, थोड़ा पेशेंस के साथ रखो। एंड ऊपर से अक्टूबर महीने की बात करूंगा, इस महीने में आने वाले दिनों पे और भी वोलेटिलिटी देखने मिल सकता है। जैसे आप सभी को पता होगा हर महीने आता है एक या दो दिन एफओएमसी मीटिंग एंड इंटरेस्ट रेट की ये वो कैलकुलेशन, तो भाई इस चीज के वजह से भी ये चीजें हैं। एंड आज वीकली ओपनिंग हुई है, अगर मैं बात करूं आज मंडे है एंड ग्लोबली crypto मार्केट आज ओपन हुआ है। तो भाई आज तो गिरना नहीं चाहिए था, लेकिन आज गिरा। क्या रीजन है? तो भाई कोई बड़ी रीजन नहीं है इसके पीछे गिरने का, इसमें कुछ छोटी मोटी रीजन है। जैसे कि बताया कि 140 एक्सचेंजेस बंद हो सकते हैं, वो भी ग्लोबल कुक एंड एंड इसको छोड़ के भी और लगभग 140 141 नॉन ऑथोराइज्ड crypto एक्सचेंज मतलब यूके पे रेगुलेट हो रहे हैं, यूनाइटेड किंगडम स्टेट्स पे। एंड वहां पर बहुत ही जल्द जैसे देख सकते हो United Kingdom financial market regulator ने यहाँ पर कहा है कि इन सब की वेबसाइट हो, एडवर्टाइजिंग हो, सब कुछ को बंद कर देंगे, बहुत ही जल्द क्लोज करने वाले हैं। एंड यहाँ पर लगने वाली है और भी अच्छी तरीके से थोड़ी बहुत डंप देखने मिल सकता है। क्या रीजन? तो भाई जैसे कि मैंने बताया कि ये जो आ, मतलब एक्सचेंजेस है, इतने बड़े एक्सचेंजेस बंद होंगे तो डेफिनेटली उसका कुछ ना कुछ असर गिरेगा। बट जैसे कि एक पॉजिटिव न्यूज आप देख सकते हो, Binance एक बार फिर से यूके पे एंटर कर चुका है एंड कुछ कुछ कंट्री पे एंटर करने और भी जा रहा है यूनाइटेड किंगडम स्टेट्स पे। क्या आ, उनका न्यू रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो एंड कंप्लाई करते हुए, तो मे बी यहाँ पर कुछ टाइम के लिए हमें मार्केट में पैनिक एंड वोलेटिलिटी देखने मिले, बट अल्टीमेटली जितने सारे बड़े एक्सचेंजेस है वो भी कंप्लाई करना चालू करेंगे एंड एक बार फिर से सर्विस वहां पर प्रोवाइड करना चालू करेंगे। एंड यूके की बात करें तो भाई अगर आप देखोगे ग्लोबली, मैं अगर आपको दिखा देता हूं, इंडिया नंबर वन रैंक पे है आज के टाइम पे crypto इन्वेस्टमेंट, crypto ट्रेडिंग्स पे, जैसे कि देख सकते हो मतलब इंडिया के लगभग 160 मिलियन लोग crypto पे इन्वेस्ट किए हैं, वेराज यूनाइटेड स्टेट्स पे 44 मिलियन। एंड then अगर आप देखोगे यहाँ पर आपको यूके का नाम भी नहीं दिखेगा। तो भाई यूके उतना बड़ा मार्केट है, यहाँ पर इतनी डरने की बात नहीं है कि यूके में जो हो गया उससे कुछ ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा। आप देख सकते हो India, United State, Vietnam, China, Brazil, Philippines, Pakistan, Nigeria, Indonesia, Russia, ये कुछ कंट्रीज है जो कि crypto में ज्यादा इनका इन्वेस्टमेंट है। एंड ग्लोबली अभी तक पांच परसेंट लोग भी नहीं है crypto पे। तो भाई यहाँ पर ज्यादा इंपैक्ट इसका पड़ना नहीं चाहिए। अब यहाँ पर और भी कुछ न्यूज़ेस है तो उसको भी कवर कर लेते हैं। जैसे कि देख सकते हैं US considering application of electric fund transfer act on crypto account. मतलब हम लोग जो crypto अकाउंट्स को यहाँ पर रखे हैं तो यूएस गवर्नमेंट अभी यहाँ पर उसके ऊपर भी मतलब नजर बनाया हुआ है कि उस पे जो इलेक्ट्रिक फंड ट्रांसफर यानी कि हम लोग जो मनी ट्रांसफर करते हैं उस पे जो रूल्स एंड रेगुलेशन इम्पोज्ड है उन सबको यहाँ पर इम्पोज करने वाला है। इसी के साथ अगर मैं आपको और एक न्यूज दिखा दूं तो भाई बिटकॉइन गिरने का या फिर crypto मार्केट या फिर इथेरियम गिरने का और एक बड़ी रीजन है, सत्रह सौ इथेरियम को यहाँ पर बेचा गया है। देख सकते हो इथेरियम फाउंडेशन ने, इथेरियम के ऑनर अगर मैं बात करूं, इथेरियम फाउंडेशन ने सत्रह सौ इथेरियम को बेच डाला। भाई ये भी कहीं ना कहीं बहुत बड़ी क्वांटिटी है। अब इसी के साथ जैसे कि मैं बात कर रहा थी, बात करेंगे Shiba Inu, bone, Bitget and और क्या कुछ चल रहा है। तो भाई बेरासिटी कॉइन की यहाँ पर बात कर लूं, बेरासिटी कॉइन ने अपनी आ, मतलब फिर से एक बार बर्निंग की, क्वार्टरली बर्निंग की, जहां पर कि 86 मिलियन VRA टोकन को बर्न किया गया है। एंड टोटल इस साल में अगर आप देखोगे 242 VRA टोकन की बर्निंग हुई है। एंड प्राइस में इसका ज्यादा कोई अगर मैं बात करूं मतलब ज्यादा नेगलेक्टेड मूवमेंट नहीं है, जैसे कि देख सकते हो अच्छी खासी प्राइस जोन पे है। मे बी यहाँ से हमें मार्केट थोड़ी रिकवर हुआ तो एक स्पाइक लेता हुआ दिख सकता है। Shiba Inu होल्डर्स, तो भाई अभी Shiba Inu का प्राइस आज चार परसेंट से डंप है, 69 के सीरीज में चल रहा है। एंड मैंने ये शायद आपको तीन दिन या चार दिन पहले बताया था कि Shiba Inu बहुत जल्द हमें पहले तो 69, उसके बाद 68 और फिर 65 तक जाता हुआ दिख सकता है। तो उसके लिए आप मेंटली प्रिपेयर हो जाइए। And good news Shiba Inu पे नो डाउट हमें देखने नहीं मिल रहा है, बट मे बी Shiba Inu का प्राइस जिस तरीके से rapidly day by day drop हो रहा है, एक एक्सप्लोजिव मतलब मूवमेंट की ओर ये बढ़ रहा है। डेफिनेटली एक इतना बड़ा कॉइन जिसका कम्युनिटी स्ट्रांग स्ट्रांग हो, आज भी पोजीशन है, बिलियन डॉलर का इसका मार्केट कैप है। तो भाई जैसे जिस तरीके से ये नीचे जा रहा है तो बहुत ही जल्द एक एक्सप्लोजिव मूवमेंट के साथ हमें पर डे की टाइम कैंडल की अगर मैं बात करूं उस हिसाब से 20, 25, 50% तक भी पंप में ये कॉइन जाता हुआ दिख सकता है। एंड डेफिनेटली Shiba Inu जैसा बड़ा कॉइन कुछ नहीं, मैं तो ज्यादा एक रुपए एक डॉलर की बात नहीं कर रहा हूं, एक पैसे की नहीं कर रहा हूं, लेकिन एक अच्छी खासी बुलिश सेंटीमेंट के साथ यहाँ पर बैक आने वाला है। तो भाई यहाँ पर इस टाइम जिनकी एंट्री बन रही है एंड जो लोग इस प्राइस पॉइंट पे एंड इससे नीचे भी गया था एक टाइम, तो उस प्राइस पॉइंट पे एंट्री है तो डेफिनेटली आपके लिए एक सुनहरा मौका हो जाएगा Shiba Inu होल्डर्स के लिए। अब बात करेंगे BONE की, तो BONE का भी अच्छा खासा अगर आप देखोगे मैं BONE का पूरा ऑल लाइफ टाइम की चार्ट निकाल लिया हूं अक्टूबर 2022 से अभी तक ट्वेंटी थ्री एक सालों का अगर मैं टाइम फ्रेम निकालूं तो यहाँ पर क्लियरली देख सकते हो ये जो रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट लेवल आप देख सकते हो, रेजिस्टेंस लेवल हम ऊपर कह सकते हैं, बट सपोर्ट लेवल की अब अगर आप देखोगे तो सेवेंटी एट, सेवेंटी फाइव के आसपास जाके टिकता है एंड सेवेंटी सेवन पे ये ट्रेड कर रहा है। तो डेफिनेटली यहां से एक काफी बुलिश, तगड़ा बुलिश सेंटीमेंट के साथ बोन की यहां पर रिकवरी देखने मिल सकती है। मैक्सिमम मान के चलो तो सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी फाइव तक नीचे जाता हुआ दिख सकता है अगर मार्केट का सीन खराब बना। अदरवाइज अगर मार्केट का सीन अच्छी बनी तो यहां से अच्छा खासा एक बहुत बढ़िया स्पाइक लेके ऊपर आ सकता है। एंड ऊपर से जो कुछ चल रहा है Shiba Inu एंड शिबरिम को लेके एंड बोन को लेके डे बाय डे जो कुछ पॉजिटिव चीजें हो रही है तो डेफिनेटली आने वाले दिनों पे बोन की यहाँ पर Binance listing and upcoming days में और भी होल्डर्स एंड कहीं ना कहीं ग्रोथ हमें देखने मिलने वाला है। अब इसी के साथ बात करेंगे दोस्तों Bitgert ब्राइस को लेके क्या कुछ चल रहा है। तो भाई Bitgert ब्राइस की एक चीज आप कॉमनली देखोगे तो यहाँ पर नोट कर सकते हैं कि पिछले दस दिनों के अंदर Bitgert ब्राइस ने लगभग दस पार्टनरशिप या फिर इंटीग्रेशन कर लिए हैं। अब इसका क्या मतलब है एंड इससे क्या फायदा हो रहा है? भाई देखिए, अगर मैं गिन के चलूं तो पिछले दो सालों के अंदर, पिछले दो साल छोड़िए एक सालों के अंदर Bitgert ब्राइस में हमें कोई ज्यादा इंप्रूवमेंट नहीं दिखी है। आ, मतलब पार्टनरशिप तो कर ही रहा है, पार्टनरशिप अकेला Bitgert ब्राइस नहीं कर रहा है, दूसरे टोकन्स भी कर रहे हैं, बट उनमें बीच बीच समय टू समय हमें स्पाइक देखने मिल रहा है। बट अल्टीमेटली Bitgert ब्राइस के अगर मैं बात करूं तो ये सिर्फ और सिर्फ कुछ फोकस अभी कर रहा है कि इकोसिस्टम बिल्डिंग को लेके एंड इकोसिस्टम बिल्डिंग की जो मेन बेस है जिसको कह सकते हैं हम ब्लॉकचेन, उसके ऊपर Bitgert ब्राइस का कोई भी फोकस नहीं है। Bitgert ब्राइस का फोकस अगेरा वगैरह अत्थू खत्तू नेथू खैरा पे चल रहा है। तो भाई इन सब चीजों से हटके Bitgert ब्राइस को अभी कुछ अनदर लेवल का करना चाहिए। ब्लॉकचेन इंडस्ट्री में ऑलरेडी Bitgert ब्राइस है, तो भाई मैं कहता हूँ Bitgert ब्राइस के डेवलपर को डेफिनेटली जो अपना ब्लॉकचेन है उसके ऊपर काम करना चाहिए, उसके ऊपर कुछ तगड़ी सी इंपैक्टफुल चीजें लानी चाहिए जिससे कि आने वाले दिनों पे Bitgert ब्राइस के होल्डर अच्छी खासी एक उम्मीद बना पाए। बट यहाँ पर जो चीज चल रही है कि इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन, इससे कुछ ज्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। हाँ, एक समय आ सकता है कि बुल फेज पे जब इंटीग्रेशन होगा एंड दूसरे प्रोजेक्ट्स जो इस पर रन हो रहे हैं तो भाई उससे कुछ हो सकता है, बट उसका फ्यूचर मुझे कुछ ज्यादा अच्छा नहीं लग रहा है। तो भाई ये था डिटेल अपडेट्स आज की वीडियो की कि क्या कुछ चल रहा है, क्या कुछ हो सकता है। बहुत जल्द नेक्स्ट में मिलेंगे, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, नमस्कार।